Afternoon to all of you. Welcome to Adda247 Regulatory Bodies channel. This is Arushi over here और आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि ChatGPT जो कि आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ऐसा क्या कर दिखाया ChatGPT ने जो अब तक Instagram और TikTok जैसे प्लेटफॉर्म्स इसको नहीं कर पाए, ऐसा क्या कर दिया? तो लेट मी टेल यू, आप सबको पता है Instagram और TikTok बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स हैं, इनका यूज़र बेस आप देखो तो बहुत ज़्यादा ही बड़ा है, ठीक है। Instagram के कितने कितने सारे ऐप्स डाउनलोड करके रखे हुए हैं Instagram के, 100 मिलियन मंथली यूजर्स हैं Instagram और TikTok जैसे बड़े बड़े एप्लीकेशंस को। But let me tell you, 100 million users, 100 million active subscribers Instagram और TikTok को गेन करने में महीनों लग गए थे। In fact Instagram Instagram took around 2.5 years to go. Instagram took around took 2.5 years to gain at least 100 million subscribers. और यही TikTok की बात करें तो TikTok के पास एडवांटेज क्या था कि पूरी दुनिया लॉकडाउन में थी और उस वक्त TikTok काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा था लोगों को, और उसके बावजूद भी 9 महीने तो एटलीस्ट TikTok को भी लग ही गए थे इंटरनेट स्पेस में अपने पहचान बनाने में, 100 मिलियन से ज़्यादा एक्टिव यूजर्स और सब्सक्राइबर्स को गेन करने में। अब यहाँ पे बात आती है ChatGPT की, जो आजकल तो न्यूज़ में है, बट ChatGPT दरअसल लॉन्च हुआ था फिफ्थ ऑफ नवंबर को। फिफ्थ ऑफ नवंबर को ChatGPT जैसे ही लॉन्च हुआ, within a few days, that is within a span of just 5 days, सिर्फ 5 दिनों के अंदर अंदर ही ChatGPT के कितने 13 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो गए, 13 मिलियन यूजर्स हो गए जनवरी के मंथ से मंथ तक। तो एटलीस्ट Instagram और TikTok को काफ़ी टफ कंपटीशन दिया है ChatGPT जैसे प्लेटफॉर्म ने, ठीक है। तो ये 20 सालों में इंटरनेट स्पेस में अब तक की सबसे ज़्यादा फास्टेस्ट ग्रोथ रही है किसी भी एप्लीकेशन की, और यही कर दिखाया है ChatGPT ने, जो Instagram और TikTok इतने सालों में नहीं कर पाए। उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया अपने आप को पॉपुलराइज करने में, अपने आप को अपडेट करने में, अपने सॉफ्टवेयर को अपडेट करने में, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो चलिए आज हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है ये ChatGPT, क्यों हो रहा है ये इतना famous, what is the big deal about it, why so much hoopla around ChatGPT. Let understand. ChatGPT में जो जीपीटी है ना, GPT stands for generative pre trained transformer. So हम सबने बचपन में ट्रांसफॉर्मर कार्टून सीरीज तो देखी होगी, but it is not like that. But ये जेनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर है, इसका मतलब बेसिकली यही है कि ये एक कंप्यूटर लैंग्वेज मॉडल पे रिलाई करता है जो डीप लर्निंग टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं।
डीप लर्निंग क्या होती है? डीप लर्निंग एक ऐसा एक ऐसा प्रकार का सिस्टम होता है जहाँ पे कोई भी बॉट, कोई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसा कोई भी एप्लीकेशन ह्यूमन माइंड की तरह और ह्यूमन ब्रेन की तरह चीज़ों को इंटरप्रेट करके उनको सीखता है, उनको सीखता है और बाद में उसके सिस्टम में इनग्रेन हो जाती है। जैसे एक छोटा बच्चा, एक छोटे बच्चे को हम लोग सबसे पहले क्या बोलना सिखाते हैं? मम्मी और पापा, ठीक है। एक छोटे बच्चे को हम लोग फिर बाद में A B C D alphabet सिखाते हैं, क ख ग घ सिखाते हैं, बोलना सिखाते हैं, चलना सिखाते हैं। वो उसको जब लर्न करता है तो वो उसके माइंड में, उसके न्यूरल सिस्टम में इनग्रेन हो जाता है, ठीक है। इसी तरह ह्यूमन ब्रेन को कॉपी करते हुए, मिमिक करते हुए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ये जो बॉट है, ये डीप लर्निंग या मशीन लर्निंग की टेक्निक्स के ऊपर बेस्ड है और ये इंसानों की तरह फॉलो अप क्वेश्चंस ले सकता है, इंसानों की तरह अपनी मिस्टेक्स को एडमिट कर सकता है, इनअप्रोप्रिएट रिक्वेस्ट्स को ये रिजेक्ट भी कर सकता है, ठीक है। तो ये एकदम कॉन्वर्सेशनल चैटबॉट है। इसमें जैसे आप मेरे साथ बातें कर सकते हो वैसे ही आप ChatGPT के साथ भी बातें कर सकते हो। तो ये reinforced learning from human feedback के ऊपर बेस्ड है। जैसे हम लोग सीखते हैं अपने टीचर्स से, अपने पेरेंट्स से, अपने फ्रेंड्स से, इस सोसाइटी से, इसी तरह ChatGPT भी ह्यूमन बींग्स के इंटरेक्शन से फीडबैक लेके लर्निंग करता है, अपने आप को अपग्रेड करता है और यूज़र एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा वायबल बनाता है। अगर मैं आपको ChatGPT के कुछ एप्लीकेशंस बता दूं तो ये अनलिमिटेड एप्लीकेशंस में यूज़ किया जा सकता है। इसको हम लोग digital marketing, online content creation, customer service queries, planning, CV making, code writing, यहाँ तक कि हम लोग इसको गूगल से भी रिप्लेस कर सकते हैं। यानी कि हम लोगों को कुछ भी जानना होता है, हम लोग गूगल सर्च इंजन में टाइप करते हैं और हमको रिजल्ट्स मिल जाते हैं। हमको सेम चीज़ ChatGPT भी करके दे सकता है। पर ChatGPT की कुछ कुछ लिमिटेशंस ये हैं कि लैंग्वेज के मामले में ये थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड है, अभी सारी लैंग्वेजेस में ये अवेलेबल है नहीं, ठीक है। थोड़ा सा रेशियल मतलब बायस्ड है थोड़ा सा। और इसमें जो डेटा है, इसमें प्रेजेंट एप्लीकेशन में, प्रेजेंट सिस्टम में जो डेटा एग्जिस्ट करता है 2021 के पहले का डेटा इस पर अवेलेबल है, ठीक है। ये यहाँ पे हम लोग चैट बॉट्स की अगर बात करें, ChatGPT कुछ नहीं, एक चैट बॉट के ऊपर बेस्ड टेक्नोलॉजी है। और चैट बॉट्स जो हैं दो प्रकार के होते हैं। एक मशीन लर्निंग चैट बॉट होता है जो कि प्री प्रोग्राम्ड होता है, और एक प्री प्रोग्राम चैटबॉट होता है। प्री प्रोग्राम चैटबॉट यानी कि ऐसा चैटबॉट जिसके अंदर इंफॉर्मेशन पहले से ही हम लोग डालते हैं और उसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे वो परफॉर्म करता है, यानी कि जहाँ तक उसकी प्रोग्रामिंग है सिर्फ और सिर्फ वो चैटबॉट वहीं तक सीमित रहता है, उसके बियॉन्ड उसके अंदर कोई डीप लर्निंग एबिलिटी जैसी चीज़ नहीं होती है। यहाँ पे अगर हम लोग मशीन लर्निंग चैटबॉट की बात करें, ठीक है, machine learning chatbot human brain को मिमिक करता है और जैसे हमारे ब्रेन का न्यूरल नेटवर्क डीप लर्निंग से सीखता है, इसी तरह मशीन लर्निंग चैटबॉट भी बाहरी फीडबैक से, जैसे आपका ChatGPT है, सीखता है। Other than open AI, open AI को, open AI is the platform, is the company जिसने ChatGPT का प्लेटफॉर्म बनाया है। और हाल ही में, हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट ने, माइक्रोसॉफ्ट ने ओपन एआई को दी है दस बिलियन डॉलर की फंडिंग जनवरी 2023 के स्टार्टिंग में। मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी माइक्रोसॉफ्ट ओपन एआई को वन बिलियन डॉलर की फंडिंग दे चुका है ऐसे ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स बनाने के लिए। यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता दूं कि मेटा, मेटा जो कि फेसबुक की पेरेंट कंपनी है, मेटा के पास भी मशीन लर्निंग चैटबॉट है और मशीन लर्निंग चैटबॉट्स आजकल काफ़ी ज़्यादा यूज़ में है, काफ़ी ज़्यादा इसके बेनिफिट्स कुछ कुछ ये हैं कि ट्वेंटी फोर सेवन उनकी अवेलेबिलिटी होती है। कंपनीज चैटबॉट के डेटा को यूज़ करके उनके डेटा को एनालाइज कर सकती हैं और कस्टमर्स की वांट्स और क्वेरीज को अच्छे से समझ सकती हैं। उसके अलावा इस चैटबॉट का एडवांटेज ये भी है कि यहाँ पे ह्यूमन बींग्स को हायर करने का जो एडिशनल एक्सपेंस होता है वो कंपनी को नहीं उठाना होता, सिर्फ एक सॉफ्टवेयर अपडेट करना होता है, यानी कि कंपनीज को ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव यानी कि एक इनएक्सपेंसिव सोल्यूशन लगता है ह्यूमन क्वेरीज को रिजॉल्व करने के लिए। ठीक है, इसके हर चीज़ के कुछ ना कुछ प्रोज एंड कॉन्स और एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस होते हैं, बट ये वाकई में एक बहुत ही बड़ा रेवोल्यूशन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। क्या कहना है आपका इसके बारे में, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और सेशन अगर पसंद आया हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।